सुबह शाम के जल्दबाजी में अच्छा खाना चाहते हैं, healthy खाना चाहते हैं, बच्चों और फैमिली को हेल्थ रखना चाहते हैं तो चलिए आज झटपट रेसिपी बनाएंगे। बहुत ही healthy है, कहें तो ये सर्वगुण संपन्न है, पूरे फैमिली के लिए छोटे से बड़े तक काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा और बनाने में भी बहुत ही आसान है। तो नमस्ते दोस्तों, Rupa ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक बर्तन लीजिए या बॉल ले लीजिए किसी तरह का भी, और उसी के साथ हमने लिया एक कटोरी मूंग। ये छिलके वाली साबुत मूंग है, ये काफ़ी इसमें रिच मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है, आयरन कैल्शियम प्रोटीन बहुत सारे चीज़ इसमें होते हैं जो हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। और ये चना, चना हम लोग को किसी न किसी रूप में खाते रहने चाहिए, चाहे तो भुना हुआ भुट्टा हो या फिर फूले हुए चने गुड़ के साथ खाते हैं सब्जी छोले में। काले चने भी ले लिए आधा कटोरी, और आधा कटोरी हम ले रहे हैं कच्चा चावल। चावल आपके पास जैसा भी हो, साबुत हो, टूटा हुआ हो, किसी तरह का भी ले सकते हैं, बस कच्चा चावल लीजिएगा। और ये तीनों को अच्छे से साफ़ करके पानी में से धो लीजिएगा अच्छे से तीन चार बार, और उसके बाद धोने के बाद इसमें पानी डालकर इसे फुला लीजिएगा चार से पाँच घंटे। आपके पास अगर टाइम कम हो तो दो तीन घंटे पहले भी आप इसे गर्म पानी में डाल दीजिएगा, अच्छे से फूल जाएगी। लेकिन आप आराम से बना रहे हैं तो आप ओवरनाइट के लिए भी इसे आप बना सकते हैं। और जो इसके पानी बचे उसके फेंकिएगा नहीं, बालों में लगा लीजिएगा, इससे बालों में शाइनिंग बढ़ जाती है। कंडीशनर का काम करता है या पेड़ पौधों में डाल दे। और इसे मिक्सर के जार में ट्रांसफ़र कर ले सारे मिश्रण को, और उसमें अदरक और मिर्ची हमें डाल लिया और धनिया की पत्ती, और इसे एक पेस्ट बनाकर तैयार करना है एकदम स्मूथ वाला। और ये देखिए हमारा बढ़िया सा पेस्ट बनकर तैयार हो गया। हमें इसी तरह से क्रीमी एकदम चाहिए था। अब चलिए दूसरी तैयारी कर लेते हैं। एक बीट रूट को अच्छे से कद्दूकस कर लिया, यानी चुकंदर। चुकंदर ऐसी फल है जो हमें बारह महीने मिलती है और हमारे हेल्थ के लिए ये वरदान है, तो ज़रूर इसे डाइट में शामिल करें। एक टमाटर लिया हमने और एक पत्ता गोभी थोड़ा सा हमने काट लिया, और शिमला मिर्च और हरी मिर्च। यहाँ पे जो भी आपको सब्जियाँ पसंद हो आप लीजिएगा। और दो उबला हुआ आलू को आप कद्दूकस कर लीजिए, हाथों से मैश कर लीजिए। जो भी आपको सब्जी पसंद हो फ्रेंड्स आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और यहाँ पे धनिया की पत्ती और स्वाद अनुसार नमक, और हम थोड़ा सा हम इसमें डाल रहे हैं लाल मिर्ची पाउडर, चाट मसाला और थोड़ा सा अजवाइन, ये हमारे पेट के लिए अच्छा होता। और ये सफ़ेद तिल, और सारे को अच्छे से हमें एक मिक्स करके तैयार करना है पेस्ट की तरह। देखिए चटपटी फीलिंग्स बनके तैयार हो गई है। इसी के साथ हम डाल रहे हैं एक प्याज, इससे क्या है ना क्रिस्मस बनी रहेगी और क्रंची रहेगी, इसलिए मैं इसे लास्ट में डाल रही हूँ। और ये हमारा स्टफिंग बनके तैयार हो गया। बहुत ही चटपटी लगती है, रोटी चावल के साथ भी इसे खा सकते हैं। और ये हमारा पेस्ट देखिए कितना अच्छा स्मूथ रिबन की तरह गिर रहा है, आप देख सकते हैं। इसी तरह का हमें चाहिए। इतने टाइम थोड़ा सा ही पानी डालिएगा, ज़्यादा पानी मत डालिएगा। इससे अच्छा देखिए किसी तरह से ये रिबन की तरह बन गया। ये हमारा बहुत ही अच्छा डो बन के तैयार हो गया। इसमें हमने नमक डाल लिया है, हल्दी पाउडर, इसमें हमें थोड़ा सा हमने डाला पिज़्ज़ा मसाला। आपको यहाँ पे जो भी फ्लेवर है मसाले के पसंद हो वो आप डाल लीजिएगा। और थोड़ा सा सफ़ेद तिल, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, बाकी ये खूबसूरत लगे बस इसलिए मैंने इसमें डाल दिया। और गैस को हमने कर दिया ऑन। अब ले रहे हैं हम ब्रेड मेकर। ये देखिए हर किसी घर में अवेलेबल होता है। अगर आपके पास ये ब्रेड मेकर नहीं हो फ्रेंड्स तो मैं आपको इसके बिना भी बताना बताऊँगी।
और यदि इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए, ये बहुत ही कम तेल में बनने वाली रेसिपी है। तो हमने थोड़ा सा इसमें दो से चार बूंद इतना तेल डाला है और ऊपर से हम जो बैटर बना के रखे हैं दाल चावल का, उसे हम फैला दिए हैं दो तीन चम्मच लेकर अच्छे से। और काफ़ी सारा हमने फिलिंग हाथों में लेकर इसे चपटा कर लिया मोटा सा, ऐसे अपने हिसाब से लीजिएगा। देखिए ज़्यादा फीलिंग्स होगी तो ज़्यादा टेस्टी लगेगी खाने में। देखिए हमने ढेर सारा चपटा करके फीलिंग्स को डाल लिया और ऊपर से फिर से हम एक से डेढ़ चम्मच बैटर लेकर फिर से इस पर फैलाएँगे। ज़्यादा हमें नहीं फैलाना है, फिलिंग ही हमने ज़्यादा भर दिया। इसके बाद इसे हम अच्छे से रखने के बाद बंद कर देंगे ब्रेड मेकर को और इसे उलट पलट कर हम तीन से साढ़े तीन चार मिनट तक ये अच्छे से पक जाती है। आप इसे बीच बीच में चेक कर सकते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखिए, कभी हाई पे मत पकाइएगा। और देखिए हमने तीन से चार मिनट में अच्छे से इसे सेक लिया, ये अच्छे से एकदम पक गई है, अंदर तक ये पकी हुई है। तो मैं इसे आपको निकाल के दिखा देती हूँ। अगर थोड़ा बहुत चिपके अगर तो आप इसे चम्मच की मदद से निकालेगा, ऐसे बड़ी आसानी से निकल जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा एक तरह का नाश्ता बनके तैयार हो गया। तो चलिए हम आपको दूसरा नाश्ता दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ हमारी रेसिपी आपको अच्छी लग रही है फ्रेंड्स तो प्लीज़ हमें वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लग रही है। हमने पैन में थोड़ा सा तेल ग्रीस कर लिया, आप देख सकते हैं, और छोटी चम्मच से हम एक एक चम्मच करके इसमें बैटर गिरा रहे हैं। एक ही साइज़ के हमें टिक्की की तरह हम इस पर बनाने वाले हैं, आप देख सकते हैं। इसमें जितना स्पेस है हम उतना इसमें डालेंगे। तो हमने इसमें देखिए लगभग चार पीस इसमें अट जाएगा। इस तरह से हम इसमें बना रहे हैं। तो चम्मच से लेकर इसे फैला लेना और छोटी छोटी शेप में गोल गोल इसे हम बना दे रहे हैं। और जैसे जैसे ये पकते जाएगी, ऊपर का जो भाग होगा वो देखिएगा ड्राई होते जाएगी। इसे हम कवर कर देते हैं और कुछ सेकंड के बाद इसे हम हटा देंगे। तब तक हम लोई बना लेते हैं, जो हमारी स्टफिंग है इस तरह से छोटी छोटी लोई बना लेते हैं। उसके बाद हम चेक करेंगे फिर से, देखिए ऊपर का जो भाग है ड्राई हो गया फ्रेंड्स, उसके ऊपर रखेंगे। टिक्की हमने बना दी है लोई का और एक करके दूसरे पर देखिए इसी तरह से रख देना है। और हमारा नीचे का भाग है जो अच्छे से सिक गया, आप देख पा रहे होंगे। और इसे हम उलटने वाले हैं, हाथों या कलछी की मदद से इसे इस तरह से ऊपर से रख दीजिए। और ये दूसरा भी हम इसी तरह से रख देंगे, बिल्कुल भी तलवे में नहीं चिपकती है, आप देख सकते हैं। और बहुत ही कम तेल में नाश्ता बनके तैयार हो जाती है फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है। तो खुद भी खाइए, बच्चों को भी खिलाइए। और थोड़ा सा ऊपर से हम ऑयल इस पर ग्रीस कर देते हैं ताकि ऊपर नीचे अच्छे से पक जाए। इसे हम ऐसे नहीं पकाएंगे, इसे हम कवर करके पकाएंगे ताकि कच्चापन रहने की कहीं से भी गुंजाइश नहीं हो। और ये देखिए कितना टेस्टी हमारा नाश्ता है जो बन गया दोस्तों, आप देख सकते हैं। उलट पलट कर इसे अच्छे से हमें सेक लेना है। तो इस रेसिपी को हमें बनाने में तीन से चार मिनट इतना देर हमें लग गया, ताकि मैंने इसे अच्छे से पका लिया है। बच्चे इसे टिफिन में देंगे ना तो फिनिश करके ही आएंगे। किसी को भी खिलाएंगे फ्रेंड तो तारीफ़ ही तारीफ़ करेंगे, इतनी ये टेस्टी बनती है। देखने में भी काफ़ी ज़्यादा ये खूबसूरत लगती है और खाने में बेहद टेस्टी और हेल्दी तो है ही। तो इसी तरह से सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लेना है।
तो आप दोनों में से कोई भी नाश्ता आपको बनाना आसान हो, जल्दी हो, अपने सुविधा के हिसाब से आप बना सकते हैं। इस तरह से लटते पलटते सेक लेना और देखिए बहुत ही अच्छा बन के तैयार हो जाता है। तो इसी तरह से हमने सारे नाश्ते को बना के तैयार कर लिया। दाल चावल से बनने वाले नाश्ता है। किसी को भी सर्व करेंगे फ्रेंड्स तो यकीन नहीं कर पाएगा कि दाल चावल से बनाया आपने इतना healthy और इतना टेस्टी वो भी झटपट। तो देखिए फ्रेंड्स हमने सर्व कर लिया, थोड़ा सा इसे हमने गार्निशिंग कर लिया। आप इसे ऐसे भी खाइए, बिना चटनी सॉस के भी अच्छे लगते हैं, लेकिन मैंने इसे थोड़ा सा सॉस के साथ सर्व कर लिया। खाने में बेहद ही टेस्टी है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ आप इसे बनाइए और इसे आप टेस्ट कीजिए और मुझे ज़रूर बताइए कि मेरी रेसिपी कैसी लगती है। और ये देखिए दूसरा नाश्ता भी हमारा तैयार हो गया। तो ये देखिए बिना ब्रेड का हमने ब्रेड बना दिया है दाल चावल का, वो भी स्टफिंग से भरी हुई। ये कितनी ही चटपटी और मज़ेदार रेसिपी है फ्रेंड्स, कितना ये टेस्ट लगती है। मैं इसकी क्या तारीफ़ करूँ, देखिए कितनी अच्छी है। आप इसकी बैटर से एक ही सामान से आप दो तरह के नाश्ते बना के तैयार कर सकते हैं, बच्चों को खुश कर सकते हैं। फैमिली में बनाएंगे तो तारीफ़ ही तारीफ़ आपकी होने वाली। और जिन्हें तेल मसाले से डॉक्टर ने परहेज किया वो भी खा सकते हैं, वेट लॉस के लिए खा सकते हैं। फ्रेंड्स इस रेसिपी की खास बात फ्रेंड्स कि कोई नॉर्मल रेसिपी नहीं है, सर्वगुण संपन्न है। इसे में हर चीज़, हर तरह के चीज़ें मौजूद है जो हमारे पूरी बॉडी के लिए चाहिए, जो हमारे हेल्थ के लिए चाहिए फ्रेंड्स। तो आप इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। और हमारे चैनल पे पहले वाला है फ्रेंड्स तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें अच्छी अच्छी वीडियो के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक रेसिपी को एंजॉय कीजिए। Bye friends.